दोस्तों खदी सुरक्षा के फोर्म से रिलेटेड एक नई अपडेट सामने आई है अब जिन भी लोगों ने खदी सुरक्षा में जुड़ने के लिए फोर्म बरवाया है या फिर प्रिवार में नए सदश्य जोड़ने के लिए फोर्म बरवाया है वो नाम जुड़ने में 6 मैने तक का टाइम लग सकता है जी यह अपडेट आईए मैंसा की तरह यूसफुल जान करी दूँगा तो वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सुस्क्राइब करना ना बोले चलिए शुरू करते हैं आप सभी को पता होगा कि खादी सुरुक्षे के फोर्म दो बार बरे जा फोर्म शुरू हुएं तो इस तरह से खादी सुरुक्षे के काफी फोर्म बरे गए हैं और अभी उन फोर्मों की जान्च नहीं हो रही है अब कहा जा रहा है कि कई जिलों में फोर्मों को देखा ही नहीं जा रहा है यानि कि फोर्मों की कोई जान्च शुरू नहीं हुई ह तो अभी देनिक बासकर में एक अपडेट आई है जिसमें कहा गया है कि अगर सब कुछ ऐसे ही रहा तो जो नए नाम जुड़ने हैं खादी सुरक्षा में उनमें 6 महिने तक का टाइम लग जाएगा आपको 6 महिने तक इंतजार करना पड़ सकता है अब इसा क्यों हो रहा है इसके बारे में बात करें तो अधिकारियों का कहना है कि खादी सुरक्षा के लिए जो पातर परिवार है वो उनका नाम जोड़ने का काम रज्य सरकार का है तो यही सब process चुल रहा है, तो इनी सबी प्रोसेस में काफी लंबा टाइम लग रहा है, इस वज़े से खादी शुर्प्षा के फोर्मों की जाँच नहीं की जा रही है, अभी पातरता के माफ्दंड है, ऐपातरता के माफ्दंड है, उन सबी को मद्धी नजर रखते हुए ख़जी सुरुक्षा के फोर्म पास किये जाएंगे, उसी यादार पर ख़जी सुरुक्षा में लोगों को जोड़ा जाएगा, इसमें आप सभी को पता होगा कि पातरता की भी बहुत सारी केटिकरियां थी, इस बार कुछ नहीं केटिकरियां भी जोड़ी गी थी, इस तरहे से पातरता जो पातर थे उनकी बहुत सारी केटिकरियां थी इसी के साथ 5-7 पॉइंट अयपातरता के भी थे जिसमें का गया था कि गर में कोई government करमचारी नहीं हुना चीए इसे के साथ कोई आयकरदाता नहीं théहीं इस तरह के आयपातरता के पॉइंट थे गरमे चार पे या वहाँ नहीं होना चाहिए इसी के साथ और भी कुछ पॉइंट थे तो इन्हीं सभी आयपातरता के बिंदूओं को मद्दे नजर रखते वे खादी सुरुक्षा के फॉर्म की जान शुरू की जाएगी और फॉर्मो जहां शुरू होगी तबी पता चल पाएगा कि आपके फॉर्म में कोई कमी है या फिर वो फॉर्म अप्रू होता है अगर कमी होगी तो फॉर्म सेंट बेक होगा जिसमें आपको 15 दिनों का टाइम मिलेगा उन दिनों में आप अपने फॉर्म की जो भी कमी होगी वो सुदा कर पाएंगे और अगर आपका फॉर्म सभी रहेगा तो फॉर्म अप्रू हो जाएगा उसके बाद आप गहूं ले सकते हैं तो आज के वीडियों बस इतना ही उमीद करता हूं आपको जानकारी समझ में आई होगी बाकि आपकी इसके बारे में क्या राय है आप क्या सोचते हो और आपके जिले में क्या फॉर्म अप्रू हुए है या नहीं कमेट सेक्शन में जरूर बताईए अगर वीडियो में कुछ भी बसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ सेयर करिए ताकि उन्हें भी इस जानकारी के बारे में पता चल सकते है पेज जिए कमेट में बताईए कमेट सेक्शन में हम उसके बारे में बात कर सकते हैं इसी के साथ अगर कोई शीरियस टोपी गवा तो उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे तो चलिए मिलते हैं गले वीडियो में तब तक जय हिंद बंदे मातरम